हाई ट्वेल्टीज, वेलकम टो इजी वे कॉमर्स क्लासेज, मैं हो दाबिता और गाइस आज की इस वीडियो में जो सबसे दा कन्फूजन आप लोगों के माइन में हैं उसी को दूर करने आई हूँ गाइस जो पेपर में आप लोगों के क्वेस्चन जो आ रहे हैं वो कितने आरे हैं आप लोगों को लग रहा है ऐसा कि वन मार्क का एमसी क्यू है तो गाइस वन मार्क का एमसी क्यू नहीं है आज हम अकाउंट्स का पेपर डिसकर्स करेंगे आप लोगों को जो चीज खलीर है वो पता है आपको कि टाइम लिमिट 90 मिनट्स की है यानि कि देड़ घं मैक्सिमम मार्क्स हमारा 40 मार्क्स का पेपर होगा बट सबको ऐसा लग रहा है कि 1 मार्क का MCQ आने वाला है तो गाईज यसा नहीं है हमारा जो सैंपल पेपर बनाए गाईज और आने वाला जो हमारा पेपर है वो किस तरीकी का होगा और 1 मार्क का MCQ नहीं होगा तो कितने मार् आपका part 1, 2 और 3 में paper आएगा part 1 जो कि सबके लिए compulsory है सबके लिए बोले तो इसमें partnership है और companies की आपकी book के questions है जो कि 3 parts में divided है section A, B, C में section A में guys total 18 questions है जिसमें से आपको 15 attempt करने है B में again 18 questions है 15 attempt करने है C में 5 questions है 4 attempt करने है तो अगर आप total देखोगे तो आपको 34 questions attempt करने है जबकि part अगर second में आप चले जाओ जो कि आपकी analysis book पर है उसमें 2 section में आपका paper है section A में आपके 7 questions है guys जिसमें से आपको 5 करने है section B में भी 7 questions है जिसमें से 6 करने है तो 6 और 5 होगे 11 आप 34 questions इसमें से और 11 इसमें से part C जो है guys वो computerized है मला computerized accounting है तो वो choice होती है जिन्होंने ये subject लिया होते है वही देते है यानि कि इसमें और इसमें choice होती है part second करो या ये करो तो यानि कि normal जो account से student है जिन्होंने ये नहीं ली उनको ये दो part ही करने है और जिन्होंने ये लिया है उनको second नहीं करना, third करना है तो अगर मैं part 1 और 2 की बात करूँ guys 34 plus 11 questions मिलकर बनते है 45 questions जबकि आपका जो marks है 40 marks maximum है तो अगर आप इसकी weightage निकालोगे 40 marks की 45 से divide करके तो each question की weightage आएगी वो 0.88 आएगी यानि कि आपका per MCQ जो है कितनी weightage का है 0.88 का तो जो 1 mark का MCQ है वो ऐसा नहीं है 0.88 weightage है कई students को ऐसा लगना था कि हम attempt 45 करेंगे अगर 5 गलत भी होते तो भी हमें पूरे 40 marks मिलेंगे तो वो चीज नहीं है guys क्योंकि काफी सारे student इस चीज से discuss करेते कि भाई माम हमना 45 करके आएंगे और अगर 5 गलत भी हो चाते तो वो हमें पूरे 40 marks दे देंगे तो ऐसा नहीं है guys आपका per MCQ की weightage 0.88 है तो इस चीज का ध्यान रखना है और दूसरी चीज आपके negative marking नहीं है अगर आपका round off जो होने वाला exam है वो कैसे होने वाला है अगर आपके marks बनते है guys suppose करो 34.3 ठीक है तो आपको highest number दिया जाएगा यानि कि 35 और एक student है उसके बन रहे है 34.9 तो उसका भी 35 भी बनेगा तो अगर आपका एक question गलत हो भी जाता है तो round off करके उसको 35 में convert कर दिया जाएगा यानि कि round off highest number पर करा जाएगा अगर आपका यहाँ पर 1 भी होगा ना guys तो भी आपका highest 35 ही वो आपको marks देंगे round off करके तो अगर किसी student के 39.1 marks बनते हैं एक MCQ गलत भी हो जाता है तो भी उसका round off करके उसके 40 marks ही बन जाएंगे तो यह एक आपके लिए plus point है बट MCQ उसकी weightage कितनी है 0.88 अकाउंट के वेपर के लिए ठीक है और maximum marks 40 रहेंगे तो कोई भी MCQ 1 mark का नहीं है आपका MCQ उसकी weightage कितनी है 0.88 की है यह आपके साथ आज डिसकर्स करना था अगर कोई भी doubt एक वेडी है वीडियो के comment में शेयर कर सकते हो या फिर Instagram पर मेरी idea तब इता मैसी वहाँ शेयर कर सकते है